तो दोस्तों दो तीन दिन पहले मेरी Tv में मैंने एक नई सी Problem को देखा है, जहाँ पर जो Problem क्या हो रही थी, यहाँ पर अगर आपने कोई भी पुरानी सीडी कैसेट चलाई है, जो ख़राब सीडी कैसेट, तो आपने कई बार फॉलो करी होगी, जो पिक्चर बहुत ही अटक अटक से आती है, जो साउंड Quality बहुत ही ख़राब होती है। वैसे ही सेम Problem यहाँ पर मेरी सेटअप बॉक्स में आ रही थी। और दोस्तों जो प्रोग्राम दिखा रहा था यहाँ पर poor signal, weak signal, अगर बहुत ही ख़राब हुआ ना तो दोस्तों No signal भी कई कई बार दिखा देती है। तो दोस्तों ये जो Problem है, ये मैंने कोई भी ऐसी वीडियो नहीं बनाई इसी Problem के बारे में। दोस्तों आज के वीडियो में हम इसी Problem के ऊपर बात करेंगे, जो अगर आप में से किसी को भी ये Problem होती है तो आप इजीली इसे सॉर्ट आउट कर सके और इस Problem से निकल सके। तो दोस्तों जो Problem है बहुत ही जो Signal रिलेटेड Problem है। तो दोस्तों मैं एक एक करके एकदम स्टेप बाय स्टेप बताते जाऊंगा, जो कैसे आप इस Problem को डील करेंगे, कैसे इससे निकलेंगे और किस किस जगह से ये Problem हो सकती है, उसी के बारे में एकदम ही बात करेंगे। और दोस्तों जो Problem के बारे में बात नहीं करेंगे, यहाँ पर कैसे आप Solution निकालेंगे उसके बारे में भी बात करेंगे। दोस्तों वीडियो को देखते रहिए एंड तक। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं दीपंकर, आप देख रहे हैं Electro Koten चैनल को। तो दोस्तों चलिए इस रूम में देख लेते हैं। तो दोस्तों ये तो हमें पता लग गया ये जो है Signal रिलेटेड Problem है। दोस्तों सबसे पहले आपको ये चेक करना होगा, जो भी आप नेटवर्क यूज़ कर रहे हैं या लोकल Cable Tv नेटवर्क का, तो दोस्तों सिर्फ आपके ही घर में वो Signal नहीं आ रही है। अगर आप आसपास में देखेंगे बहुत सी घरों में भी वही Signal यूज़ हो रही है। तो आपको ये पहले चेक करना होगा जो सभी घरों में सेम Problem आ रही है या नहीं। अगर मान लीजिए सभी घरों में वो सेम Problem आ रही है तो दोस्तों वहाँ पर आप कुछ भी नहीं कर सकते, क्योंकि वहाँ पर टेक्नीशियन आएगा, जो ऑपरेटर आएगा उसको ठीक करेगा, उसके बाद ही ठीक होगा। दोस्तों अगर मान लीजिए सिर्फ आपके सेटअप बॉक्स में ही वही Signal problem आ रही है तो दोस्तों वहाँ पर कुछ गड़बड़ी है। तो दोस्तों आपके ही जो Signal में कुछ गड़बड़ी है उसे आपको सॉर्ट आउट करना है। दोस्तों आगे मैं बताते रहूँगा जो कैसे आप इसे सॉर्ट आउट करेंगे ईजीली स्टेप बाय स्टेप। और दोस्तों जो डिश वाली बात आ जाती है, डिश में Signal problem बहुत ही कम आती है, क्योंकि जो सैटेलाइट से Signal लेती है। दोस्तों जो वायर फायर के Problem के बारे में मैं बताऊंगा, उसी Problem से डिश में भी बहुत सी बार हो सकती है, Signal से बहुत ही कम होती है डिश में। दोस्तों आगे मैं स्टेप बाय स्टेप बताते जाऊंगा कैसे आप इसे सॉर्ट आउट करेंगे। तो दोस्तों मान लीजिए ये जो Problem हो रही है सिर्फ आपकी Tv में दिखा रहा है। तो दोस्तों अभी आप क्या चेक करेंगे, तो सबसे पहले जो आपको चेक करना है, अगर आपके वायर में कोई भी जो जॉइंट वगैरह है तो हो सकता है जो एक्सीडेंटली पहले तार कट गया था, तो सबसे पहले उसी जॉइंट को चेक करना है। दोस्तों क्या होती है, जो Cable वायर में दो वायर जाती है, एक साइड से जाती है, एक अंदर से जाती है। अगर किसी भी वजह से हल्का सा भी शॉर्ट हुआ ना तो दोस्तों Signal में बहुत ही दिक्कत आती है, आप पकड़ ही नहीं पाएंगे कहाँ से भाई दिक्कत हो रही है। दोस्तों एक परफेक्टली ज्वाइन करें, तो अगर आपने कोई भी ज्वाइन वाला वीडियो नहीं देखे तो मैंने बहुत पहले एक ज्वाइन वाला वीडियो बनाया था, तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दूंगा, तो आप देख सकते हैं परफेक्टली ज्वाइन कैसे करा जाता है Cable वायर को।
और दोस्तों मैं ये भी कहूँगा जो उसी जॉइंट को आप पानी से दूर रखें या टेपिंग वगैरह कर सकते हैं या किसी भी प्लास्टिक के अंदर उसे घुसा दीजिए। तो दोस्तों उसे पानी से दूर रखें, क्योंकि बहुत सी बार क्या होती है बारिश का पानी उसके अंदर चला जाता है, तो इससे बहुत ही दिक्कत होती है Signal को। तो दोस्तों ये अगर करते हैं तो आपको लॉन्ग टाइम पे बहुत ही फ़ायदा होगा उस जॉइंट की वजह से। और दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट जो बात आ जाती है वो है रिंग कनेक्टर या जैक वगैरह। जो भी हम जो हमारे सेटअप बॉक्स हो या डिश Tv का जो भी बॉक्स हो उसके पीछे लगाते हैं, जो यहाँ पर रिंग कनेक्टर टाइप भी होता है या जो कोई और भी एक टाइप का होता है जो बी एम सी वगैरह लगाकर जैक वगैरह देकर उसे किया जाता है। दोस्तों आपको ये भी श्योर करना होगा जो आपको जो ये जैक वगैरह एकदम ही टाइट है या नहीं है। तो बहुत सी बार मेन जो Problem आती है यही से आती है, तो आपको ये श्योर करना होगा टाइटली उसे लगाना है दोस्तों, जो लूज़ नहीं होने देना है। तो दोस्तों उससे उसकी वजह से ही ज़्यादातर जो नाइन्टी परसेंट फॉल्ट वहीं से आती है। तो आपको ये बात ध्यान से रखना होगा जो वो टाइट रहे। दोस्तों क्या होता है जो ये हो जाती है क्योंकि जो हमारे जो बारिश के दिन उसे खोलना पड़ता है, जो आपके सेटअप बॉक्स वगैरह है उसे आप बचाना चाहते हो, तो दोस्तों जो बहुत सी बार यही से लूज़ होती है और दोस्तों Signal में बहुत सारी दिक्कत आती है। तो आपको ये मेक श्योर करना होगा। तो दोस्तों जो इसे टाइट बनाए रही है तो इसके वजह से ही आपकी Signal problem बहुत सी बार गुड हो सकती है और दोस्तों बैड भी हो सकती है। ज़्यादातर Problem यही से आती है। और दोस्तों इसके बाद जो आ जाती है वो है हमारे स्प्लिटर या जो टैपअप वगैरह हम यूज़ करते हैं। ये तो बहुत ही कम चांसेस है, अगर हंड्रेड में से कहो तो फाइव परसेंट चांसेस है ये ख़राब होने का। जो स्प्लिटर वगैरह के हम जो यूज़ करते हैं, जो पोर्ट वगैरह होती है, अगर टू ए होता है तो टू दो पोर्ट होते हैं, अगर फोर ए होता है तो चार पोर्ट होते हैं। तो दोस्तों वो पोर्ट जो होता है वो भी कई बार ख़राब हो जाती है। दोस्तों आप पोर्ट जो चेंज करके देख सकते हैं, जो अगर ये लास्ट में करना, क्योंकि ये चांसेस बहुत ही कम है ये ख़राब होने का। दोस्तों कई बार हो भी जाता है, तो आप लास्ट में उसे चेक कर लीजिए अगर इससे भी नहीं हो रहा तो। और दोस्तों यहाँ पर मान लीजिए ये सारा काम आप कर रहे हैं तो दोस्तों पहले सेफ्टी फर्स्ट है। दोस्तों जूते वगैरह पहन लीजिए और दोस्तों जो जो लकड़ी की जो टूल्स वगैरह होती है उसके ऊपर अगर आप काम करेंगे तो बहुत ही अच्छा होगा, क्योंकि सेफ्टी फर्स्ट है, इलेक्ट्रिक वगैरह के काम है। दोस्तों ये मेक श्योर कर ले आप सेफ है पहले, उसके बाद ही काम करिए। तो दोस्तों यही थी जो पॉइंट वगैरह इसी Problem के बारे में। तो मुझे लगता है जो इसी पॉइंट वगैरह से ही जो Problem होगी। और दोस्तों अगर और भी जो इसके बाद भी अगर Problem होती है तो नीचे आप इत्मीनान से कमेंट करिए, मैं ज़रूर जवाब दूंगा जो आप सभी का जो भी Problem वगैरह है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ जो ये वीडियो आपको पसंद आएगी। दोस्तों वीडियो अगर पसंद है तो वीडियो को एक लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ भी शेयर कर सकते हैं इसी वीडियो को, और मेरे चैनल को जरूर Subcribe कीजिए ऐसे ही वीडियो डेली पाने के लिए। दोस्तों फिलहाल के लिए वीडियो में इतना ही, देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।